जी हां, स्वागत है WiFi Gyan चैनल पर एक बार फिर से। तो आइए दोस्तों बात करते हैं सुबह सुबह के मुख्य समाचार इंडिया न्यूज headlines news के तहत। आज हमारे भारत की सरकार ने हमारे भारत में आज कौन कौन से नए नियम, न्यू रूल्स, नए गाइडलाइंस को जारी किए हैं। अगर दोस्तों आपके पास राशन कार्ड है तो सभी राशन कार्ड वाले धारकों के लिए हमारी केंद्र सरकार ने बहुत यहाँ पर अच्छी भरी राहत को जारी की है। और दोस्तों इसी के साथ हमारे यू पी के सी एम आदित्यनाथ योगी ने बकरीद के त्योहार को लेकर कुछ यहाँ पर बड़ी गाइडलाइन जारी की है। अगर दोस्तों आप इस साल बकरीद के त्योहार मनाएंगे तो आपको इस सख्त नए नियम के बारे में जानना बेहद ही ज्यादा जरूरी है। और इसी के साथ हमारे भारत के सरकार ने यानी दोस्तों P M Modi government of India ने आपके लॉकडाउन को लेकर बहुत यहाँ पर भयंकर ऐलान को जारी किए हैं। अगर दोस्तों आप एन नाइंटी फाइव मास्क का यूज करते हैं तो ऐसे में आप सावधान हो जाइए, वरना दोस्तों आपको भारी से भारी जुर्माना तो भरना पड़ेगा ही, साथ ही साथ आप पर कार्रवाई भी की जा सकती है। और इसके साथ ही साथ हमारे किसानों के लिए भी हमारी केंद्र सरकार ने कुछ यहाँ पर अच्छी भरी राहत को जारी की है। अगर दोस्तों आप भी एक किसान है तो सभी किसानों के लिए हमारे केंद्र सरकार ने बहुत ही बड़ी सौगात को जारी किए हैं। और साथ ही साथ हमारे इंडिया मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट की तरफ से यानी दोस्तों I am D की तरफ से आपके मौसम को लेकर बहुत ही बड़ी चेतावनी को जारी की गई है। अगर दोस्तों आप इन राज्यों से आते हैं, इन शहरों से आते हैं तो हमारे इन सभी राज्यों और इन सभी शहरों में हमारे मौसम विज्ञान विभाग ने आपके मौसम को लेकर बहुत ही बड़ी चेतावनी को जारी कर दी है। तो आइए आज इन्हीं सभी महत्वपूर्ण खबरों के साथ जानेंगे देश दुनिया की तमाम बड़ी खबर में से आज हमारे भारत की सरकार ने हमारे भारत में आज कौन कौन से बड़े नए नियम और न्यू रेगुलेशंस और बड़े फैसलों को लागू किए हैं। अगर दोस्तों आप एक भारत के सच्चे नागरिक हैं तो इस वीडियो को बिना भगाए एकदम आखिरी तक बने रहेगा हमारे साथ इस वीडियो में और एकदम पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा। बस वीडियो में आगे जाने से पहले आपसे एक छोटी सी नन्ही रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें, क्योंकि दोस्तों हमारा जो असली मेहनत का फल होता है वो आपके लाइक और शेयर पर ही डिपेंड होता है। तो चलिए फ्रेंड्स बिना समय गंवाए चलता हूं आपको आज की सबसे इंपॉर्टेंट खबरों की तरफ। तो फ्रेंड्स जैसा कि आप स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हैं कि यू पी सरकार ने जारी किया बकरीद मनाने की गाइडलाइन, घर पर ही त्योहार मनाने का आदेश। जी हाँ, दरअसल दोस्तों बात कुछ ही बना कि हमारे यू पी के सी एम आदित्यनाथ योगी ने अपने यू पी राज्य में बहुत यहाँ पर बड़े गाइडलाइन को जारी कर दिए हैं। ऐसे में दोस्तों अगर आप यू पी राज्य से आते हैं तो ऐसे में आप जान लीजिए कि अब से आपको बकरीद का त्योहार घर पर ही मनाना है और दोस्तों आपके बकरीद के शुभ अवसर पर आपको घर से बाहर बिल्कुल भी नहीं निकलना है। तो आखिरकार इसका पूरा मामला क्या है, तो फ्रेंड्स यहाँ पर साफ साफ क्लियर कर दिया गया है। यू पी सरकार ने बकरीद को लेकर गाइडलाइन जारी कर दी है और दोस्तों प्रदेश सरकार का कहना है कि घर पर ही आपको बकरीद मनाना है। यानी दोस्तों आपको बता दें कि हमारे बकरीद के शुभ अवसर पर ऐसे बहुत सारे यहाँ पर मुसलमान भाई लोग हैं जो कि अपने घर से किसी दूसरे घर यानी कि दोस्तों अपने मवेशी या अपने रिश्तेदार घर जाते हैं अपने बकरीद का त्योहार मनाने के लिए। तो उन सभी के लिए हमारे यू पी के सी एम आदित्यनाथ योगी ने कुछ ऐसे यहाँ पर गाइडलाइन और यहाँ पर headlines को जारी किए हैं। और दोस्तों इसमें साफ साफ क्लियर कर दिया गया है कि अगर आप बकरीद का त्योहार मनाना ही चाहते हैं तो आपको अपने घर पर ही बकरीद का त्योहार मनाना पड़ेगा, वरना दोस्तों आप पर कार्रवाई की जा सकती है। और दोस्तों हमारे यू पी के सी एम आदित्यनाथ योगी ने आपको एक और जानकारी दी है कि आपको नमाज पढ़ने के लिए आपको मस्जिद में नहीं जाना होगा, आपको अपने घर पर ही नमाज पढ़ना होगा। ऐसा कुछ हमारे यू पी के सी एम आदित्यनाथ योगी ने पूरे यू पी में लागू कर दिया है। तो ऐसे में दोस्तों अगर आप यू पी राज्य से आते हैं तो ऐसे में आप इतना जान लीजिए कि आपको अपना बकरीद का त्योहार घर पर ही मनाना है। अगर दोस्तों आप बकरीद के त्योहार के दिन घर से बाहर निकलेंगे तो आप पर कार्रवाई तो की जाएगी, साथ ही साथ आपको जुर्माना भी भरना पड़ सकता है। चलिए अब बात करते हैं अगला अपडेट्स की। भूलकर भी ना लगाए एन नाइंटी फाइव मास्क, सरकार ने जारी की चेतावनी। जी हाँ, दोस्तों बता दें कि अगर आप एन नाइन्टी फाइव मास्क का यूज करते हैं तो ऐसे दोस्तों आप इस मास्क को यूज करना भूल जाइए, वरना दोस्तों आप पर भारी से भारी जुर्माना लगाया जाएगा। तो आखिरकार इसको लेकर हमारे भारत की सरकार ने कौन सी यहाँ पर गाइडलाइन जारी की है? तो फ्रेंड्स यहाँ पर साफ साफ लिखा गया है कि हमारे भारत में जो महामारी चल रही है उसके बचने के लिए सरकार ने लोगों को मास्क लगाना अनिवार्य किया है। हालांकि अब केंद्र सरकार ने यानी दोस्तों भारत की सरकार ने सभी राज्यों और सभी केंद्र शासित प्रदेशों को यह चेतावनी दी है कि अगर कोई भी राज्य का बंदा एन नाइन्टी फाइव मास्क का यूज करता है तो उस पर भारी से भारी जुर्माना लगाया जाएगा। यानी दोस्तों एन नाइन्टी फाइव का मतलब है कि अगर कोई भी बंदा अलग अलग कलर का मास्क यूज करता है तो उस पर भारी से भारी जुर्माना लगाया जाएगा। ऐसे में दोस्तों अगर आप भी अलग अलग कलर का मास्क यूज करते हैं तो आप उस मास्क को भूल जाइए, वरना दोस्तों अगर आप किसी भी राज्य से आते हैं और दोस्तों अगर आपको इस मास्क में देखा गया तो आप पर भारी से भारी जुर्माना तो लगाया जाएगा ही, साथ ही साथ हमारे भारत सरकार के द्वारा आप पर कार्रवाई भी की जा सकती है। तो ऐसा कुछ हमारे भारत की सरकार ने हमारे पूरे भारत में लागू कर दिया है। ऐसे में दोस्तों अगर आप भी एन नाइन्टी फाइव मास्क का यूज करते हैं तो आप इस मास्क को भूल जाइए और आप सिर्फ और सिर्फ ब्लैक मास्क का यूज कीजिए। और दोस्तों ये सारा का सारा नियम हमारे केंद्र सरकार ने इसलिए लागू किए हैं क्योंकि दोस्तों हमारे भारत में जो महामारी चल रही है उससे हमारे अलग अलग कलर में जो यहाँ पर मास्क चल रहा है उससे हमारी बीमारी का कहर नहीं जा रहा था। तो इन सभी को देखते हुए हमारे भारत की सरकार ने सिर्फ और सिर्फ आपके पूरे भारत में एक ही मास्क को अनिवार्य कर दिया है। अगर दोस्तों आप ब्लैक मास्क की जगह कोई भी यहाँ पर अलग अलग मास्क यूज करते हैं तो आप पर भारी से भारी जुर्माना लगाया जाएगा। चलिए अब बात करते हैं अगला अपडेट्स की। प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना से अब नवंबर तक फ्री में मिलेगा राशन, प्रति सदस्य दिया जाएगा पांच किलो गेहूं। जी हाँ, दरअसल दोस्तों आपको बता दें कि हमारे भारत की सरकार ने बहुत यहाँ पर बड़ी और यहाँ पर नई योजना लेकर आई है, जिसके तहत दोस्तों अगर आप भारत के किसी भी राज्य से आते हैं तो अब से आपको बिल्कुल भी यहाँ पर फ्री में पांच किलो गेहूं दिया जाएगा। और दोस्तों बता दें कि ये आपको प्रति सदस्य के हिसाब से आपको गेहूं और चावल दिया जाएगा। यानी कि फ्रेंड्स मान लीजिए कि आपके घर में पांच सदस्य है तो सभी को यहाँ पर पांच पांच किलो गेहूं हमारे केंद्र सरकार के द्वारा दिया जाएगा। चलिए अब बात करते हैं अगला अपडेट्स की। इकतीस जुलाई से पहले किसान करा ले इस योजना में रजिस्ट्रेशन, काफी फायदे मिलेंगे इस योजना में। जी हाँ, दरअसल दोस्तों बात कुछ ही है ना कि हमारे सभी किसानों को तोहफा देने के लिए हमारे भारत की सरकार ने बहुत ही बड़ी यहाँ पर सौगात और यहाँ पर अच्छी भरी राहत को जारी की है। ऐसे में दोस्तों अगर आप ये किसान है तो सभी किसानों के लिए हमारे भारत की सरकार ने बहुत यहाँ पर अच्छी योजना लेकर आई है। तो चलिए देख लेते हैं कि आखिरकार कहां पर आपको जाकर रजिस्ट्रेशन करवाना होगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर साफ साफ लिखा गया है कि प्राकृतिक आपदाओं के चलते हर साल किसानों को भारी नुकसान उठाना पड़ता है और दोस्तों भारी बारिश और यहाँ पर ओलावृष्टि के कारण सभी यहाँ पर किसानों के लिए हमारी केंद्र सरकार ने कुछ ऐसी यहाँ पर खास स्कीम और यहाँ पर नई योजना लेकर आई है, जिसके तहत दोस्तों अगर आप ये किसान है तो सभी यहाँ पर किसानों को हमारे भारत की सरकार के द्वारा बहुत यहाँ पर ज्यादा बेनिफिट्स मिलेगा। और दोस्तों इस योजना का लाभ उठाने के लिए सिर्फ और सिर्फ आपको रजिस्ट्रेशन करवाना होगा। और दोस्तों ये आप रजिस्ट्रेशन आप किसी भी साइबर कैफे या किसी भी कंप्यूटर की दुकान पर जाकर के आप बहुत ही आसान तरीके से रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। चलिए अब बात करते हैं अगला अपडेट्स की। मुंबई में हो रही तेज बारिश, मुंबई में हाई अलर्ट जारी और आपके अगले दो दिन का बहुत यहाँ पर मौसम का बुरा हाल रहने वाला है। तो चलिए आज मौसम की लाइव अपडेट्स के अनुसार आज मौसम का पूरा हाल जानेंगे कि आखिरकार हमारे भारतीय मौसम विज्ञान विभाग ने आपके मौसम को किन किन राज्यों को विशेष अलर्ट जारी किया है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर साफ साफ आपका क्लियर कर दिया गया है कि हमारे भारतीय मौसम विज्ञान विभाग के मुताबिक इस पूरे हफ्ते राजधानी दिल्ली में हल्की से मध्यम बारिश होने की संभावना है। और दोस्तों इसके अलावा आपके उत्तर प्रदेश, बिहार और आपके पश्चिम बंगाल, सिक्किम, असम, मेघालय, अरुणाचल प्रदेश पर मानसून की व्यापक सक्रियता देखी जाएगी।
और दोस्तों इसके साथ ही आपके इन सभी राज्यों के इन सभी जिलों में भारी बारिश के साथ साथ तेज आंधी का अलर्ट जारी किया गया है। और दोस्तों इसके बारे में और यहाँ पर जानकारी लिखी गई है कि हमारे पिछले चौबीस घंटों के दौरान देश के मैदानी भागों में ज्यादा बारिश की रिकॉर्ड देखी गई है। और दोस्तों आने वाले हमारे अगले दो से तीन दिनों में हमारे इन सभी राज्यों में यानी दोस्तों आपके यू पी, बिहार और आपके पश्चिम बंगाल, सिक्किम, असम, मेघालय और आपके अरुणाचल प्रदेश, इन सभी राज्यों में अगले दो से तीन दिनों तक आपके इन सभी राज्यों में भारी बारिश के साथ साथ तेज आंधी का अलर्ट जारी किया गया है। तो फ्रेंड्स ऐसे में अगर आप इन सभी राज्यों से आते हैं यानी दोस्तों जिन जिन राज्यों का नाम मैंने इस वीडियो में लिया हूं, अगर दोस्तों आप इन सभी राज्यों से आते हैं तो आपको अगले दो से तीन दिनों तक बिल्कुल भी अलर्ट रहने की जरूरत है। अगर दोस्तों आप किसी दूसरे राज्य से आते हैं तो अपने राज्य की जानकारी हमें नीचे कमेंट सेक्शन में आप जरूर बता दीजिएगा, ताकि आपके राज्य की कोई भी यहाँ पर मौसम की जानकारी आए तो मैं आपको वीडियो के तौर पर प्रोवाइड करा सकूं। तो फ्रेंड्स यही कुछ जानकारी थी, यही कुछ अपडेट्स जो कि आज चौबीस जुलाई दो हजार बीस दिन शुक्रवार के दिन को यही कुछ हमारी केंद्र सरकार ने और सभी राज्यों की सरकार ने यही कुछ यहाँ पर बड़ी बड़ी खबरों को जारी किया था, जो मैं आपको अपने WiFi Gyan चैनल पर जाहिर कर दिया हूँ। अगर दोस्तों आपको इस खबरों के रिगार्डिंग कोई भी क्वेश्चन पूछना हो तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं आपका रिप्लाई करने का पूरा का पूरा कोशिश करूंगा। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं एक और वीडियोस में एक और अपडेट्स में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।